Good morning student, welcome to Hindi class. Student, आज हम डिस्कवरिंग बुक के पाठ बारह गुणकारी सब्जियाँ नामक लेसन रीड करेंगे। इससे पहले स्टूडेंट, जो ये चित्र देख रहे हो आप, पासिंग द पार्सल, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं स्टूडेंट। इसमें बच्चे क्या है, अध्यापिका बच्चों को ये खेल खिला रहे हैं। आप सभी को भी संगीत सुनना अवश्य अच्छा लगता होगा। आइए संगीत का आनंद लेते हुए parcel the sorry passing the parcel खेल खेलें। ये खेल आपने बहुत बार खेला होगा स्टूडेंट, घर में भी और स्कूल में भी। जैसे यहाँ पे बच्चों ने गेंद ले रखी है तो आप इसमें और किसी वस्तु का भी इस्तेमाल कर सकते हैं स्टूडेंट। स्टूडेंट, इस खेल को खेलने के लिए आपको जो सामग्री चाहिए वो क्या है कि ये इसमें आप क्या करोगे, एक तो आप पार्सल ले लेंगे या कोई गेंद ले लेंगे या फिर रुमाल भी ले सकते हैं और आ, संगीत के लिए मोबाइल या कोई और यंत्र जिससे आप संगीत चला सके उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस खेल के माध्यम से आपको रंगों और फलों के बारे में जानकारी प्राप्त होगी स्टूडेंट। तो इस खेल को खेलने के लिए आप क्या करोगे, अपने दोस्तों मित्रों के साथ एक गोले में खड़े हो जाओगे, गोला बना के, और सभी जो सदस्य है गोले में पास पास खड़े होने चाहिए ताकि ये जो गेंद को जल्दी से पास किया जा सके। और जो सदस्य को बताए कि संगीत बजाने पर जिस सदस्य के पास हाथ में गेंद होगी वह अपने अगले सदस्य को गेंद पास करता जाएगा, यानी कि देता जाएगा। एक एक जो सदस्य को गेंद दे और संगीत बजाए। संगीत बंद होने पर जिस सदस्य के हाथ में गेंद होगी उसे रंग और फलों से संबंधित एक प्रश्न पूछना है। प्रश्न का उत्तर यदि सही होगा तो वह खेल में रहेगा, अगर गलत होगा तो उसे खेल से बाहर कर दिया जाएगा। इस प्रक्रिया को तब तक दोहराना है जब तक कि आपको एक विजेता नहीं मिल जाता। इससे आप में खेल भावना का विकास होगा, रंग व फलों से संबंधित प्रश्नों का उत्तर देने में आप सक्षम होंगे स्टूडेंट इसके माध्यम से। नेक्स्ट स्टूडेंट, यहाँ पे कुछ नए शब्द दिए गए हैं। ये शब्द क्या हैं, सब्जियों के हैं, तो उन सब्जियों के नाम दिए गए हैं स्टूडेंट। गाजर, आलू, बैंगन, करेला, लौकी, भिंडी, प्याज, शिमला मिर्च, पालक, खीरा, मूली, सीताफल, गोभी, बंद गोभी, सलगम इत्यादि। ये आप रीड करोगे स्टूडेंट। नेक्स्ट अपना लेस, लेसन आ गया स्टूडेंट, गुणकारी सब्जियाँ, यानी कि हमारे लिए सब्जियाँ क्यों फ़ायदेमंद होती हैं, क्या गुण होते हैं इनमें, इस पर आधारित एक लेसन है स्टूडेंट। जैसे ये एक ऐसा लेसन है जिसमें एक राजकुमार है जिसको सब्जियाँ खानी अच्छी नहीं लगती। आपकी तरह ही कई बच्चे ऐसे हैं ना स्टूडेंट, आप में भी, जिनको सब्जियाँ खानी अच्छी नहीं लगती। तो इस लेसन के माध्यम से आपको पता चलेगा कि लेस जो सब्जियाँ कितनी गुणकारी होती है और हमें सारी सब्जियाँ खानी चाहिए। तो आइए हम पढ़ते हैं ये लेसन, आप घर पे रीड करोगे ये लेसन।
एक बार की बात है, किसी राज्य में एक राजकुमार था जो बहुत ही सुंदर व समझदार था, लेकिन उसे सब्जियों बहुत, सब्जियों से बहुत चिढ़ थी। वह कोई भी सब्ज़ी खाने में बहुत नखरे करता था। उसके इस व्यवहार से रानी बहुत दुखी रहती। उसने यह बात राजा को बताई। राजा ने कुछ सोचा और रानी को एक तरकीब सुझाई। अगले दिन सुबह उसने राजकुमार को अपने दरबार में बुलाया। राजा ने राजकुमार से कहा, मैं तुम्हें राजा बनाना चाहता हूँ, लेकिन उसके लिए तुम एक अच्छा राजा बनने के गुण होने चाहिए तुम में। अच्छा राजा, अच्छे राजा में कौन कौन से गुण होने चाहिए? राजकुमार ने कहा। राजकुमार ने, सॉरी, राजा ने राजकुमार को खुद ही उस प्रश्न का उत्तर जानने को कहा। राजकुमार परेशान हो गया। राजकुमार ने घोषणा करा दी कि जो उसे अच्छा राजा बनने के गुण बताएगा, उसे इनाम दिया जाएगा। घोषणा सुनकर कई लोग आए, परंतु राजकुमार को खुश नहीं कर पाए। तभी महल की रसोई का एक बावर्ची आया। बावर्ची यानी रसोईया जो खाना बनाता है। उसने कहा कि राजकुमार सॉरी, राजा में सब्जियों के जैसे गुण होने, सॉरी, राजा में सब्जियों के जैसे गुण होने चाहिए। राजकुमार ने पूछा, कैसे? बावर्ची ने बताया, बैंगन की तरह आपको गुणी होना चाहिए, जिसके सिर पर हमेशा ताज रहता है। सीताफल की तरह हमेशा ज़मीन से जुड़े रहो, कभी अपनी ताकत पर घमंड न करो। और खूबसूरत पतली व लंबी भिंडी की तरह हमेशा मुश्किल में भी खड़े रहो। आलू की तरह सबसे अच्छा व्यवहार करो, सभी के साथ जल्दी घुल मिल जाओ। बुरे लोगों के लिए तुम्हें करेला जैसा बनना चाहिए। ऐसे लोगों के लिए आपका निर्णय चाहे कड़वा हो, परंतु सही होना चाहिए। लेकिन अच्छे लोगों के लिए हमेशा जिमीकंद की तरह मीठे बनकर रहो। कभी कभी आपको हरे मटर के दानों की तरह बनना पड़ेगा, जो अपनी प्रजा को एकजुट रख सके, क्योंकि आपकी ताकत आपकी प्रजा है। लेकिन कभी कभी आप अकेले हो जाओगे, परंतु बिना डरे आगे बढ़ते रहो और ताकतवर बने रहो। बिल्कुल हरे व ताजे खीरे की तरह, लाल लाल टमाटर की तरह तुम सबके दिलों पर राज करो। अपने बड़ों अपने बड़ों व गुरु, गुरुओं के सामने अपना मन मूली की तरह बिल्कुल साफ रखो। प्याज की तरह तीखी खुशबू की तरह अपने दुश्मनों को रुला देना और दयालु गोभी की तरह अपनी प्रजा की हमेशा अपनी अपनी प्रजा को हमेशा खुश रखना। सभी सब्जियाँ हमें कुछ न कुछ सिखाती हैं। अरे वाह, सब्जियाँ तो हमें बहुत कुछ सिखाती हैं और फ़ायदेमंद भी हैं। अब मैं, अब से मैं रोज़ सब्जियाँ खाऊंगा। इतना सुनते ही राजा व रानी के चेहरे पर मुस्कुराहट छा गई।
क्या है स्टूडेंट, जैसे राजकुमार ने सब्जियों के फ़ायदे सुनकर, उनके गुण सुनकर, उनमें क्या क्या गुण होते हैं, सारी सब्जियाँ खाना स्टार्ट कर दी ना स्टूडेंट, शुरू कर दी उसने। तो आप भी अगर कोई आपको सब्जी अच्छी नहीं लगती है तो आप भी इनके गुण को देख के, इनके महत्व को देखते हुए सारी सब्जियाँ आपको खानी चाहिए स्टूडेंट। तो ये लेसन रीड करोगे स्टूडेंट, क्योंकि सब्जियाँ बहुत गुणकारी होती हैं। नेक्स्ट स्टूडेंट, ये जो प्रश्न दिया गया है एक, इसमें सही गलत के निशान लगाने हैं। सेकंड में क्या है, चित्र दिए गए सब्जियों के आपको नाम लिखने हैं। नेक्स्ट में चित्र दिए गए और उनके नाम है, उनसे मेल करना है। नेक्स्ट स्टूडेंट आपको क्या करना है, जिनसे आपको सलाद बनता है उन चीज़ों पे टिक सही का निशान लगाना है और जिससे नहीं बनता वो क्रॉस लगाओगे आप स्टूडेंट। नेक्स्ट आप इसमें किन्हीं दो हरी व लाल सब्जियों के नाम लिखोगे। नीचे सिक्स में एक वर्ग पहली है और चित्र दिए गए हैं सब्जियों के, उनके नाम ढूंढकर गोला लगाओगे और यहाँ नीचे दी गई जगह में लिखोगे स्टूडेंट। नेक्स्ट स्टूडेंट आप क्या करोगे, घर पे एक टोकरी में सब्जियों के लिखे नाम की पर्चियाँ डालोगे और बारी बारी से जो सदस्य आपके मित्र हैं आप सभी मिलकर खेलोगे ये खेल। तो पर्ची उठाने के लिए कहेंगे, पर्ची पर लिखी सब्जी का नाम बताते हुए सब्जी का एक गुण बताएंगे, क्या फ़ायदे हैं उसके। दी गई जगह में किन्हीं दो सब्जियों के चित्र बनाएंगे और उनके नाम लिखेंगे स्टूडेंट आप। Thank you student, have a nice day.